नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News India पर। आपके साथ मैं हूं आंचल कादियान। शुरुआत करेंगे बड़ी अपडेट के साथ। दिल्ली एनसीआर में सुबह से ही मानसून के दस्तक देखने को मिल रही है। झमाझम बारिश हो रही है, तेज बारिश और ठंडी हवाओं से राहत लोगों को मिली है। जो चिलचिलाती गर्मी पड़ रही थी उससे राहत मिली है। आगे भी जारी रहेगा बादलों का डेरा। दिल्ली एनसीआर में मानसून ने आज सुबह एंट्री ले ली है। दिन निकलने से पहले ही देश की राजधानी दिल्ली और उनके आसपास के इलाके में बारिश हो रही है। बारिश से लोगों को एक बार फिर से उमस भरी गर्मी से राहत मिली है। 27 जून यानी कि गुरुवार को भी सुबह सुबह बारिश हुई थी। दिल्ली में मानसून के आने पर लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट देखने को मिल रही है। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से आज सुबह से ही बारिश हो रही है, इसकी वजह से यातायात ठप पड़े हुए, यातायात बेहद प्रभावित हो रहे हैं। जिन लोगों को अपने दफ्तर पहुंचना है वो समय से ऑफिस नहीं पहुंच पा रही है, क्योंकि हर जगह पर जल भराव जैसी स्थिति देखने को मिल रही है। रात भर से ही दिल्ली एनसीआर में बारिश देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से कई इलाकों में जल भराव की स्थिति पैदा हो चली है। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। देखिए, आपको बता दें कि तापमान में तो गिरावट दर्ज की ही गई है, चिलचिलाती गर्मी से भी लोगों को राहत मिली है, लेकिन जलभराव की स्थिति का सामना अब लोगों को करना पड़ रहा है। देखिए, आप ये दो तस्वीरें देखिए। आप देखिए, जो लोग अपने घरों से बाइक पर निकल रहे हैं, यानी कि टू व्हीलर्स पर जो लोग निकल रहे हैं, उन्हें खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लोगों की बाइक, स्कूटी बीच में ही बंद हो जा रही है। ये लाइव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं फिलहाल दिल्ली एनसीआर की कि जगह जगह पर जलभराव की स्थिति बनी हुई है। लोग सुबह सुबह अपने घरों से निकलते हैं, ऑफिस के लिए निकलते हैं, काम के लिए निकलते हैं, लेकिन आज समय से ऑफिस नहीं पहुंच पा रही है। चाहे फिर उसमें थ्री व्हीलर्स की बात कर ले, फोर व्हीलर्स की बात कर ले या फिर टू की, हर किसी को ही परेशानी का सामना आज करना पड़ रहा है। खासकर टू व्हीलर्स के लिए आज का दिन बेहद ही चुनौती भरा रहने वाला है। जगह जगह पर जलभराव की स्थिति बनी हुई है। देखिए, आपको बता दें कि मौसम विभाग ने पहले ही इस बारे में बता दिया था कि अब आगे आने वाले वक्त में मौसम ऐसा ही रहेगा, लगातार बारिश होगी बिना रुके, जिसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कत का सामना भी लोगों को करना पड़ सकता है। हालांकि बारिश होने की वजह से, ठंडी हवाएं चलने की वजह से चिलचिलाती गर्मी से जरूर राहत लोगों को मिली है। गर्मी से काफी ज्यादा लोग परेशान थे, तो गर्मी से तो राहत लोगों को मिली, तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई। फिलहाल ये दो तस्वीरें आप देखिए, और अंदाजा लगाइए कि बाहर की स्थिति कैसी है। अगर आप इस वक्त टीवी देख रहे हैं और ये तस्वीरें देख रहे हैं और आप भी तैयारी कर रहे हैं घर से बाहर जाने की, तो तस्वीरों को गौर से देखिए और फिर उसके बाद अपना मन बनाइए कि बाहर जाना है या नहीं, क्योंकि बाहर फंसने की पूरी पूरी उम्मीद है। तो लाइव तस्वीरें आपको दिखा रही है। दिल्ली एनसीआर में जगह जगह पर इसी तरीके की स्थिति बनी हुई है, जिसकी वजह से यातायात काफी ज्यादा प्रभावित हो रही है। कई जगहों पर लंबा लंबा जाम भी लगा हुआ है। कई जगहों पर जलभराव की वजह से गाड़ियां फंसी हुई है, निकल नहीं पा रही है। हालांकि तेज बारिश और ठंडी हवाओं की वजह से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। जिस चिलचिलाती गर्मी से लोग परेशान थे, बाहर नहीं निकल पा रहे थे, तो गर्मी से राहत जरूर लोगों को मिली है।